दोस्तो पहले टेस्ट मुकाबले में शाथो भात टेम को मिली सरमनाखार के बाद गुस्से में आकर कप्तान रोही सरमा ने दूसरे टेस्ट मुकाबले के लिए भात टेम की प्लेइंग लेउन को बदल कर रख दिया है और अब कप्तान रोही सर्मा ने दूसरे टेस्ट मुकाबले के लिए भाटे टीम की प्लेइंग लेउन से उन सभी खिलाडियों को भार का रास्ता दिखा दिया है जो साथ अफ्रिया एकिलाफ खेले गए पहले टेस्ट मुकाबले में अपने बल्ले और गेन से कुछ खास कमाल करने पाए थे उस साथ अफ्रिया एकिलाफ बुरी तरह से फ्लोप साबित हुए थे तो दोस्तो आखिकार भारते टीम को पहले टेस्ट मुकाबले बाद गुष्टे से बुख़ाई क कपटान रोईसर्भा ने दूसरे ठेस्ट मुकाबले के सुरॐत होने से पहले भारते टेम की प्लेइंग लेओन में कौन-कौन से बड़े और चोकाने वले बदलाओ कीए और दूसरे टेस्ट मुकाबले में शाटोफे टीम का सफाया करने के लिए कौन-कौन से खिलाडी और घेनने का मोगा दिये बताइंगे आपको आज केस वीडियो में पूरी खवर दोस्तों सबसे पहले आपको बता देगी पहले टेस्ट मुकाबले में भार्टे टेम को साथ अफ्रेय टीम की हातों 32 रनों के बड़े अंतराज जिहार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों सबसे पहले टेस्ट मुकाबले में बुरी तरह से हरा कर पहले टेस्ट मुकाबले में मिली हार का बदला लेने के लिए और इस दो टेस्ट मुकाबलों के सिरीज में एक एक से बराबरी करने के लिए भार्टे टीम की घातक प्लेइंग लेवन का एलान भी कर दिया है जिया दोस्तो आपको बता दे कि भारत और साथ अफरीका के बीच दूसरा टेस्ट मुकाबला तीन जनुरी को खेला जाएगा और ये दूसरा महा मुकाबला साथ अफरीका के टेप टाउन के मिजान पर खेला जाएगा तो वहीं साथ अफरीका टीम इस महा मुकाबले को जीत कर सिरीज पर कबजा करना चाहेगी ऐसे में दोनों हे टीम में इस महा मुकाबले को जीतने के लिए अपना पूरा जोर लगाने वाली है यानि हमें दोनों है टीमों के बीज एक बेदी रोमान्चक टेस्ट मुकाबला देखने को मिनने वाला है तो आईए दोस्तों आप जानते हैं कि भारत टीम की कप्तान रोहिस सर्मा ने इस दूसरे टेस्ट मुकाबल में शाथ अफ्रिका का सफाया करने के लिए भारत टीम की प्लेंग लिएउन में कौन-कौन से खिलाडियों और खेनने का मुका दिया है और किसे दिखाया भार का रास्ता दोस्तों अगर सबसे पहले हम भारत की इसलामी जोड़ी की बात करें तो आपको बता दे कप्तान रोहिस सर्मा ने साथ अफ्रिका के खिलाब इस दूसरे टेस्ट मुकाबले में भारत टीम की इसलामी जोड़ी के रूप में कोई भी बदलाव नहीं किया है यानि दूसरे महा मुकाबले में एक बाद फिर रोहिस सर्मा और यससी जोड़ी जोड़ी भारत पारी की शुरुआत करते हुए नज़र आएंगे खिलुआ करे गब दोस्तों पहुड़ी जोड़ी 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 एक बार्वी जोड़ी जोड़ी होड़ी जोड़ी जोड़ी動画 की पृआत खिल दोसरे में रोहिस सर्मा अपने खादा तब कहूने में नाकाम रहे थे लेकिन दोस्तों यदि भारत टीम को दूसरे टेस्ट मुकाबले में जीत हासिल करनी है तो भारत के इन दोनों ही बल्लेबाजों को ओपनिंग बेटल में आकर काफी शांदर अंदास में बल्लेबाजी करनी होगी जबकि दोस्तों इन दोनों ही बल्लेबासों के अलावा नमबर 3 पर कप्तान रोई सर्मा ने एक बार फिर से कोई बदलाओं नहीं किया है और नमबर 3 पर एक बार फिर शुम्मन गिल कोई बल्लेबासी करने का मोगा दिया है आपको बताते हैं शुम्मन गिल भी टेस्ट फॉर्मेट के काफिशांदर बल्लेबास माने जाते हैं लेकिन दोस्तो विदेशी सरजमी पर शुम्मन गिल का बल्ला अभी तक खामोशी देखने को बिला है तो विदेशी सरजमी पर हराना भाते टीम के लिए तना भी असान नहीं होगा क्योंकि दोस्तो साथ आफरी काई सरजमी बल्लेबास इन दोनों काफी शानदर फो में चल रहे हैं ऐसे में 207 के खिलाब इस दूसरे टेस्ट मुकाबले में विराट कोली शांदर बल्य बाजिय का नजारा पेस्ट करते हुए भारते टीम को विज़े बनाने में अपना अहम योगदान देते हुए नजार आइंगे जबकि दोस्तो विराट कोली के अलावा कप्तान रोह सर्मा ने भाते टेम के और श्यन नमर 5 पर एक बहुत बड़ा बदलाओ कर दी है जिया दोस्तो आपको बदा दे कप्तान रोह सर्मा ने दूसरे टेस्ट मकाबले में सरे से यर को भार का रास्ता दिखा दिए यानि इस दूसरे महा मुकाबले में वहाद टेम के ओर्शन नबर पांस और अभीमन्यू इखेलते हो दिखाई देंगे और दोस्तो आपको बता देए अभीमन्यू टेस्ट फोर्मेट के काफी शांदर बल्लेबास पाने जाते हैं और दोस्तो लोकेश राउल भी इन दिनों काफी शांदर फोर्मे चल रहे हैं जिया दोस्तो आपको बताते हैं जहाँ पहले टेस्ट मुकाबले की पहली पारी में भारत के सभी बल्लेबास धेर हो चुके थे तो में लोकेश राउल ने एक छोर से साथ फिटाई गेंदबाजों का डटकर सामना किया और 101 रनों की शतकी पारी खेल कर भारते टीम को एक शमान जने के स्कोर्ट तक पहुंचाया था हाला कि दोस्तो दूसरी पारी में लोकेश राउल मतर चार रनों की पारी खेल कर चलते बने थे ऐसे में दोस्तो इस दूसरे टेस्ट मुकाबले में लोकेश राउल शांदर बल्ले बाजी करते वे भारते टीम की जीत की पटखता लिखना चाहेंगे जबकि दोस्तों लोकेश राउल के अलावा कप्तान रोई सर्मा ने भाद टेम के ओशन अबर शाथ पर एक बहुत बड़ा बदलाव कर दिया और कप्तान रोई सर्मा ने दूसरे टेस्ट मुकाबले में रवीज चंदर अस्विन को भार का रास्ता दिखा दिया क्योंकि दोस्तों अस्विन का परजशन पहले टेस्ट मुकाबले में कुछ खास देगने को मिला नहीं था और अपने गेंद और बल्ले से अस्विन कुछ खास कमाल कर नहीं पाए थे और बूरी तरे से एक फ्लोप सावित हुए थे ऐसे मिस दूसरे टेस्ट महा मुकाबले में कप्तान रोही सरमा ने अस्विन को भार का रास्ता दिखा कर रवींद जडेजा को खेंने का मोगा दिया है वो जैसा कि आप सभी जानते हैं जड़ेजा कितनी शांदर खिराडी है और इन दिनों कितनी शांदर फों में चल रहे हैं वो जड़ेजा अपनी शांदर गेंद बाजी के साथ साथ निचले करम में आकर काफी तफ़ानी अंदास में बल्ले बाजी भी कर सकते हैं ऐसे में साथ तो फ्रिगाई खिलाब इस दूसरे टेस्ट मुकावले में जड़ेजा कप्तान रोही सर्मा के लिए तुरम का एकका सावित हो सकते हैं जबकि दोस्तो जड़ेजा के लावा कप्तान रोही सर्मा ने भाज़े टेम के ओश नमबर आट पर शादूर ठाकूर को खेलने का मोगा दिया है वो जैसा कि आप सबी जानते है सादूर ठाकूर भी शांदर गेंद बाज़े के साथ साथ निचले करम मिया कर काफी कमाल की बल्ले बाज़ी भी कर सकते हैं हाला कि दोस्तो पहले टेस्ट मुकावले में शादूर ठाकुर कुछ खास कमाल करना नहीं पाई थे AISM इस दूसरे टेस्ट मुकावले में शारदू ठाकुर अपनी गेंदबाजी के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-स सर्मा लेकिन दोस्तों आप सभी को क्या लगता है कि हमारते टेम इस दूसरे महा मुकाबली को जीत कर इस दो मुकाबलों की टेस्ट स्रीज को एक एक से बराबर कर पाई गया नहीं कॉमेंट करकि अपनी राई हमें जरूर दीचेगा